इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे assembly language program for the 8085 microprocessor to divide 8 bit number. तो एक मेथड से मैं करा चुका हूँ, एक दूसरा मेथड और हम यूज़ कर सकते हैं uh, इस तरह के डिवीज़न के लिए। तो शुरू करते हैं। तो पहले डिविडेंट है ना, तो ये इस तरह का है हमारा कि डिविडेंट है इधर, ठीक, डिवीज़न जो डिवाइज़र रहता है वो रहता है इधर, इधर क्वोशेंट हो गया, और जो बाद में कुछ बचेगा वो सब रिमाइंडर, ठीक है। तो ये इस तरह का है। तो पहले डिविडेंड ले लेते हैं एक्यूमुलेटर में, क्योंकि हमें सब्ट्रैक्ट करना होता है। तो डिविडेंड को सब्ट्रैक्टर की तरह, सॉरी, डिविडेंड को माइनेंट की तरह यूज़ करते हैं, क्योंकि सब्ट्रैक्ट करना होता है प्रोग्राम में। तो एम वी आई ए में कोई डेटा ले लेते हैं, सपोज करो हम ले लेते हैं फोर्टी फाइव एच, ठीक है, और एक बी में ले लेते हैं, तो M V I B comma zero five H ले लेते हैं, ठीक है। उसके बाद एक जो, जो हमारा क्वोशेंट है उसको सेव कराने के लिए एक रजिस्टर ले लेते हैं, एम वी आई उसको सी ले लेते हैं, जीरो, जीरो जीरो एच, इसको क्लियर करा लेते हैं, कोई गार्बेज वैल्यू नहीं आएगी। और अब प्रोग्राम शुरू करते हैं। तो यहाँ पर जो मेथड है इसमें हम क्या करा रहे हैं, ए और बी को कंपेयर करा रहे हैं। तो कंपेयर इंस्ट्रक्शन जो है, जो सी एम पी या सी पी आई अगर इमीडिएट वैल्यू है, सी एम पी है तो कोई रजिस्टर रहेगा। तो यहाँ पर बी, ए को बी के साथ कंपेयर करा रहे हैं। तो ये जो इंस्ट्रक्शन है ये वर्चुअली परफॉर्म करती है ए माइनस बी कंपेयर जो है। तो ए माइनस बी वर्चुअली का मतलब ये है एक्यूमुलेटर के कंटेंट और बी के कंटेंट एज इट इज़ रहेंगे जो इंस्ट्रक्शन के एग्जीक्यूट होने के पहले थे, ठीक है। तो इसमें कोई चेंज नहीं आएगा, सिर्फ फ्लैग, आपका जो फ्लैग है वो स्टेटस बताएगी। सपोज करो ए इक्वल्स टू बी हो जाता है, मतलब ए और बी इक्वल हैं कंपेयर में, तो इसमें तीन केस बनेंगे, A greater than B, A equals to B और ए लेस देन बी, तो तीन केस बनेंगे। तो इसमें कैरी फ्लैग और ज़ीरो फ्लैग इन दोनों का रोल है। तो अगर ए ग्रेटर देन बी है तो दोनों ज़ीरो ज़ीरो रहेंगे, ठीक है। अगर ए इक्वल्स टू बी है तो कैरी जो फ्लैग है वो हमारा क्या हो जाएगा, वो हमारा हो जाएगा, वो तो ज़ीरो ही रहेगा, और ज़ीरो जो फ्लैग है वो वन हो जाएगा। अगर ये वाला केस है ए लेस देन बी तो कैरी वाला वन हो जाएगा और ये ज़ीरो रहेगा। तो ये दो फ्लैग को रिफ्लेक्ट करती है कंपेयर इंस्ट्रक्शन। तो कंपेयर इंस्ट्रक्शन का यूज़ करते हैं। तो यहाँ पर हम लगा लेते हैं सी एम पी, और बी के साथ कंपेयर करा रहे हैं एक्यूमुलेटर को, तो बी रजिस्टर आ गया। उसके बाद जंप इफ कैरी है ना, तो इसको आगे नेक्स्ट कर देते हैं, तो स्किप करा देंगे। अगर कैरी है तो मतलब जो हमारा माइनोएंड है वो सबट्रहेंड से लेस है, तो जो क्वोशेंट रहेगा वो ज़ीरो रहेगा और जो रिमाइंडर है वही हमारा जो बेसिकली जो डिविडेंड है वही हमारा रिमाइंडर हो जाएगा। ठीक है, तो बाहर निकल के आ जाएँगे। अगर नहीं है तो फिर हम सब्ट्रैक्शन वाला प्रोसेस चलाएँगे, तो सब्ट्रैक्ट बी, तो ए माइनस बी अब ये रियल में कर रहे हैं सब्ट्रैक्ट। उसके बाद फिर आई एन आर सी अगर सक्सेसफुली हो गया तो ठीक है, नहीं हुआ तो जंप बैक या लूप ले लो, लूप में जा रहे हैं ना यहाँ पर, तो यहाँ पर जंप बैक, ये बैक आ गया। ठीक है, तो ये हो गया प्रोग्राम हमारा। तो हर बार ये सब्ट्रैक्ट करेगा और जब भी एक सब्ट्रैक्ट हो जाएगा तो आई एन आर ये इसको क्या करेगा, इंक्रीमेंट करा देगा क्वोशेंट को। ठीक है, और ये एल्गोरिदम मैंने पहले डिस्कस की हुई है किस तरह सब्ट्रैक्ट करके हम डिवीजन करते हैं। ठीक, तो अब यहाँ पर जो ये वाला स्टेप है, सपोज करो अगर फाइव में से फाइव डिवाइड बाई टू करना हो तो फाइव माइनस टू करेंगे, फिर जो उसका बचेगा थ्री, फिर थ्री माइनस टू करेंगे, फिर आएगा वन। तो अब ये वन माइनस टू पे नहीं जाएगा, अब यहाँ पे रुक जाएगा। ठीक है, ये यहाँ पर ही रुक जाएगा। ठीक है, तो ये दो स्टेप जो वन माइनस टू करके माइनस वन आता है और फिर माइनस वन को प्लस टू करते हैं, वो वाला स्टेप करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। ठीक है, तो ये वाले स्टेप की अब जरूरत नहीं पड़ेगी। तो प्रोग्राम क्या है, यहाँ पे रुक जाएगा, तो बार बार वो कंपेयर करेगा। ठीक, तो इस तरह चलता रहेगा। तो जंप इफ कैरी नेक्स्ट, और नेक्स्ट में लूप से बाहर आ जाएँगे, तो नेक्स्ट इधर रख लेते हैं। ठीक है, नेक्स्ट आ गए और नेक्स्ट में हमारा क्या होगा, इसको स्टोर करा देंगे। अब जो सी है उसमें हमारा है, जो सी में है क्वोशेंट। ठीक है, और एक्यूमुलेटर में जो बचेगा वो बचेगा रिमाइंडर। ठीक है, जहाँ मर्जी अब उनको वहाँ पर सेव करा सकते हो। तो मेमोरी में सेव कराना है किसी लोकेशन में तो एस टी ए सपोज करो three zero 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 H है। ठीक, या फिर उसको आप, ये तो एक्यूमुलेटर सेव हो गया, अब सी को भी सेव कराना है नेक्स्ट लोकेशन में तो फिर मूव करना पड़ेगा, क्योंकि एस टी ए ये डायरेक्ट इंस्ट्रक्शन है, डायरेक्ट एड्रेसिंग वाली, तो इसमें क्या है एक्यूमुलेटर के थ्रू डेटा जाता है, आता भी एक्यूमुलेटर के थ्रू ही है, उसमें जैसे कि हमारा एल डी ए है। तो सी से ले लेते हैं एक्यूमुलेटर में, तो ये हो गई हमारा जो क्वेश्चन है ये नेक्स्ट उसमें बाइट में चला जाएगा। उसके बाद एस टी ए और नेक्स्ट लोकेशन में three zero zero one H, ठीक, और हाल्ट। तो ये प्रोग्राम हो गया हमारा।
ठीक है, ये दूसरा मेथड हो गया। तो इसमें क्या है, इसमें ये वाला स्टेप हम नहीं करेंगे, तो कंपेयर इंस्ट्रक्शन की हम हेल्प ले लेंगे। ठीक है जी, तो ये है प्रोग्राम डिवीज़न का। और यहाँ पर भी थोड़ा सा कॉन्सेप्ट को इस तरह कर सकते हैं। ये मैंने डायरेक्ट इमीडिएट एड्रेसिंग में ले लिया है और इसको हम इनडायरेक्ट एड्रेसिंग से या मेमोरी से अगर डेटा लाना हो तो उसके लिए फिर या तो पॉइंटर को सेट कर लो, या हम यहाँ पर डायरेक्ट इंस्ट्रक्शन यूज़ करिए तो यहाँ पर भी ले सकते हैं। सपोज़ करो आ, इसको थोड़ा सा इधर हटा देता हूँ, स्पेस कम हो गया। हाँ, तो सपोज़ करो three zero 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 H में आ, हमारा है डिविडेंड सेव, ठीक है, डिविडेंड है हमारा फोर्टी फाइव एच, इसको सेव कर दिया। Three zero zero one H में हमारा सेव है डिवाइज़र, ठीक, और three zero zero two H में हमें सेव करना है रिमाइंडर, और three zero zero three H में सेव करना है हमें क्वोशेंट। ठीक है जी, तो ये है हमारा केस। तो इसको सुधार लेते हैं पहले तो यहाँ पर हमने थ्री जीरो जीरो में सेव किया था, इसको टू कर देते हैं तो रिमाइंडर सेव हो जाएगा इस लोकेशन पे थ्री जीरो टू पे, और थ्री जीरो जीरो पे थ्री पे हमारा क्वेश्चन सेव हो जाएगा। तो यहाँ पड़ा हुआ है हमारा डाटा, तो जो डिविडेंड पड़ा हुआ है वो थ्री जीरो जीरो एच में पड़ा हुआ है, और डिवाइजर जो पड़ा हुआ है three zero zero one H में पड़ा हुआ है। ठीक है, उसके बाद फिर जो रिमाइंडर और जो क्वेश्चन आएगा उनको इन पार्टिकुलर लोकेशन पर सेव करना है। तो जैसे कि हमने यहाँ पर सेव किया, तो अब वहाँ से डेटा कैसे लाना है, तो एल डी ए इंस्ट्रक्शन का यूज़ कर सकते हैं। तो सबसे पहले एल डी ए करा लो। देखो हमें चाहिए डिविडेंड जो चाहिए वो एक्यूमुलेटर में चाहिए, क्योंकि हम यहाँ पर कंपेयर कर रहे हैं तो ए माइनस बी करेंगे, और एल डी ए जो इंस्ट्रक्शन है उसमें डायरेक्ट जो डेटा आता है वो एक्यूमुलेटर में आता है। ठीक है, तो पहले इसको उठा लाते हैं और फिर उसको बी रजिस्टर में शिफ्ट करा देंगे और बस फिर काम खत्म हो जाएगा। तो L D A three zero zero one H, तो एक्यूमुलेटर में आ गया हमारा डिवाइज़र, इसको सेव करा दिया मूव बी कोमा ए में, तो बी में सेव करा दिया। जैसे कि ये वाला स्टेप जो है, ये वाला स्टेप इन दो इंस्ट्रक्शन से हुआ है। ठीक है जी, अब ये वाला जो स्टेप है, अब इसके लिए फिर एक और एल डी ए लगा लेते हैं और three zero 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 H. ठीक है, और तो ये दो इंस्ट्रक्शन की जगह ये तीन इंस्ट्रक्शन आ जाएंगी, और ये हमारा मेमोरी से डिविडेंड और डिवाइज़र। अब एक्यूमुलेटर में थ्री जीरो जीरो में डिवाइडेंड था, तो एक्यूमुलेटर में अब हमारा डिविडेंड यानी फोर्टी फाइव आया। ठीक है, तो ये तो है डायरेक्ट एड्रेसिंग का। इनडायरेक्ट एड्रेसिंग से करना है तो फिर उसके लिए इन तीन इंस्ट्रक्शन या इन दो इंस्ट्रक्शन से क्या लिखना है, L X I H three zero zero H, और इसको मूव करा लो एक्यूमुलेटर में डायरेक्ट। ठीक है, डायरेक्ट मतलब ये एच एल को हमने डेटा पॉइंटर सेट कर दिया। उसके बाद फिर इंक्रीमेंट करा दो I N x H और सेव करा दो डिवाइज़र को बी में, बस। तो ये वाला जो तीन जो इंस्ट्रक्शन से काम हो रहा है इसके लिए यहाँ पर चार इंस्ट्रक्शन लग रहे हैं, ठीक है। तो इस तरह का बाकी नीचे का इसको इस तरह डायरेक्ट, ये तो यहाँ डायरेक्ट एड्रेसिंग से, अगर इनडायरेक्ट से करना है ये सब तो इसको कर सकते हो, फिर इंक्रीमेंट करा देंगे। अभी हमारा जो डेटा पॉइंटर है वो three zero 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 H हुआ है, यहाँ पर, यहाँ पर हुआ three zero zero one H. तो अब थ्री जीरो जीरो टू पर जाने के लिए उसको इंक्रीमेंट कराना पड़ेगा, तो I N x instruction लगाएंगे और फिर क्या करा देंगे I N x H और एक्यूमुलेटर को मूव एम कोमा ए, तो हमारा यहाँ पर रिमाइंडर चला गया। इस, यहाँ इस प्रोसेस के बाद, एग्जीक्यूट के बाद एक्यूमुलेटर में क्या रिमाइंडर है, ठीक है। तो वो चला गया मेमोरी में, यानी थ्री जीरो जीरो टू में। और फिर उसके बाद फिर I N x करा दो, तो ये हो गया। अब मेमोरी के जो कंटेंट है वो हो गया three zero zero two, zero zero three, इसको पॉइंट आउट करेगा। तो उसके बाद फिर मूव एम कोमा सी और हाल्ट, बस ये करना पड़ेगा, ठीक है जी। तो इसको एग्जीक्यूट करके देख लें प्रोग्राम को। तो ये है हमारा प्रोग्राम, ठीक है। तो three zero zero H location में कोई हम मैं फोर्टी फाइव एच डाल देता हूँ और यहाँ पर वो डेसिमल में कन्वर्ट हो जाता है और इसमें मैं फाइव, ठीक है। और इसको एग्जीक्यूट करते हैं। तो एग्जीक्यूट करके जो 45 था वो हेक्साडेसिमल में है, है ना, तो 69 में वो डेसिमल में कन्वर्ट होकर आएगा। तो 45 को अगर आप डेसिमल में कन्वर्ट करोगे तो ये बनेगा 69, तो 69 है इसमें, तो 69 को डिवाइड बाय 5 करेंगे तो 4 जो है वो तो रिमाइंडर आएगा और जो 13 है वो हमारा आएगा, ठीक है, जो क्वेश्चन है, ठीक है। तो 13 जो है हमारा सेव है सी में, तो डी जो है 13 को, तो डी हैक्स में वैल्यू है बेसिकली, तो सी में हमने सेव किया हुआ है यहाँ पर, है ना, इस वाले इंस्ट्रक्शन में इस क्वेश्चन को सेव कर रहे हैं। एक्यूमुलेटर में जो है ये बाद वाले इंस्ट्रक्शन को रिफ्लेक्ट कर रहा है, ठीक है ना। बाकी जो हमारा रिमाइंडर है, रिमाइंडर हमारा three zero zero two location पे है, तो three zero zero two location पे 4 है, ठीक है जी। चलिए, अब कैसा लगा मेरा एक्सप्लेनेशन प्लीज़ कमेंट करें, वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें मेरा चैनल, शेयर करें फ्रेंड्स के साथ। चलिए, thank you.